नमस्कार, स्वागत है आपका NationalKhabar में। वैसे तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई जिले मिलकर उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक अलग दिशा और दशा तय करते हैं, लेकिन इस बार शामली और मुजफ्फरनगर से राजनीतिक बिसार बिछने लगी है। इस दौरान मुख्यमंत्री yogi adityanath ने मुजफ्फरनगर दंगे और kairana से पलायन जैसे विषयों को प्राथमिकता से उठाया। yogi adityanath जहां शामली के kairana से प्रदेश के चुनावों की राजनीतिक बिसार बिछाकर चले गए, वहीं अब गुरुवार को समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav मुजफ्फरनगर से बड़ी रैली कर भाजपा और योगी का जवाब देने जा रहे हैं। समाजवादी पार्टी के कई कद्दावर नेता बीते कुछ दिनों से मुजफ्फरनगर में डेरा डाले हुए हैं। सपा और भाजपा की राजनीतिक रैलियों को देखने के बाद अब बहुजन समाज पार्टी भी बहुत जल्द इस इलाके में अपनी राजनीतिक रैली और जनसभा का आगाज करने वाली है। दरअसल पिछले चुनाव में kairana लोकसभा में आने वाली पांच विधानसभा सीटों में भाजपा ने चार पर तो जीत दर्ज की, लेकिन वो kairana सीट पर विधानसभा चुनाव बड़े अंतर से हार गई। गौर करने वाली बात यह है कि ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम ने भी पिछले चुनाव में यहां मुस्लिम प्रत्याशी उतारा था, लेकिन उसे सिर्फ तेरह सौ पैंसठ वोट नसीब हुए। चुनाव नतीजे साफ दर्शाते हैं कि मुस्लिम बाहुल्य kairana में मुस्लिम वोटर्स ने एक तरफा वोट दिया, जबकि रालोद और बसपा ने भाजपा को नुकसान पहुंचाया। मुजफ्फरनगर के दंगे हों या शामली जिले के kairana से लोगों का पलायन, राजनीतिक लिहाज से ये दोनों ही शहर और जिले प्रदेश की राजनीति की प्रयोगशाला के तौर पर ही उभर कर सामने आए हैं। बीते सप्ताह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने जिस तरीके से kairana जाकर न सिर्फ लोगों से बात और मुलाकात की, बल्कि जो लोग पलायन करके वापस आ चुके थे उन लोगों से भी बात की। मुजफ्फरनगर जिले की राजनीति का अगर इतिहास देखें तो दो हज़ार दो के विधानसभा चुनाव के बाद से यहां बसपा का ही दबदबा कायम रहा। दो हज़ार बारह में जब समाजवादी पार्टी की सरकार बनी तब भी बसपा ही इस जिले की सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभरी। बहुजन समाज पार्टी की कोर कमेटी के एक वरिष्ठ सदस्य के मुताबिक बहुजन समाज पार्टी बहुत ही रणनीतिक तरीके से इन इलाकों में अपनी पैठ मजबूत कर रही है। उनका कहना है कि मुजफ्फरनगर जैसा इलाका जहां बसपा का बोलबाला होता था, वहां कोई दूसरी पार्टी अब काबिज नहीं होने वाली। तो आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए और भी खबरों को जानने के लिए, और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर और इंस्टाग्राम पर, लाइक करें फेसबुक पर और ज़्यादा जानकारी के लिए NationalKhabar की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ NationalKhabar.